कि मोदे सरकार की दूसरे कारेकाल का आज अंतरिम बजट है इस पर में साथ बात करने के रविन सावन जी हैं सर क्या उमीद है अपको कुछ जादा उमीद नहीं रख सकते हैं दस बरत में जो नहीं वह क्या इस में हो जाएगा क्या कि कल भी मामें राश्टर पती जी जब अच्छी महिला उकर वहाँ जो कुछ चल रहा है एक वाक्य नहीं आया उनका कि ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए देश में ऐसा भी नहीं आया तो समझ जाना चाहिए कि ये सरकार जुमलेबाज सरकार है ती आज है कल भी जुमलेबाज रहेगी गरीब बहुत गरीब हो रहा ह अमिर और अमिर हो रहा है एक तरप आप कहते हो ट्रिलियन डॉलर की एकोनामी बनेगी और दुसरी तरप कहते हो असी करोड़ लोगों को हमना आज मुक्त दे रहे है इसका मतलब इसका मतलब उनका उत्पन्य नहीं बड़ा ना वह इसे रहे दस बरस में क्या किया आपने ग नोक समझ गए अपकी जुमले बाजी किसान तो इतनी बुरी हलत एक किसान की एक तो हर किसान चाहता है कि मेरा लड़का कई सरकारी नोकरी मिलेगे अब सरकारी नोकरी आई खतम गर दी सब्सक्राइब कर दी पुब्लिक सेक्टर खतम कर दिया नोकरी कहा लगेगी रोजगार शब्द प्रयोक करते हो नोकरी नहीं बुलते दो करोन नोकरी देने वाले थे दस बरस में बिस करोन नोकरिया होनी चाहिए थी कल मामिन राष्ट्रोंपदीजी के बाशन में भी लाख ऐसा शब्दा आया कुछ लाखों लोगों को हमने नोकरी थी करोन के बाती लिए इससे समझ जाना इनकी असपलता ढखने के लिए परिलिक्षित करता है कि प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी के नितित में जो भारत में एक नई करांती और परिवर्तन पिछले एक दशक में आई है एक विक्सित भारत का लक्ष एक आत्म निर्भर भारत का लक्ष एक विश्व गुरू बनने का लक्ष उन तीनों लक्षों के प्रती उन स्प्रधा के साथ और गती के साथ भारत बढ़ चुका है हमारी चार जो जात प्रधानमंत्री के मस्तिक्ष में हैं हमारी महिलाएं हमारे नौजवान हमारे करीब हमारे अन्गताता उनके पून रुप से पूर जावान होने के आधार पे ही भारत आगे बड़ेगा और जो नए नए किर्तिमान हर एक शेत्र में हमने स्थापित किये चाए अदो सनरचना हो चाए प्रधान मंत्री आवास योजना हो जो चाए गरीब कल्यान योजना हो चाए उश्मानकाड यो बढ़ चुका है यही समय है सही समय है अपने काम के कारण अपने नेता की जनता में स्विकारुक्ति के कारण नीती के कारण नियत के कारण और ये सपरकार का डिखा आपने इतना विद्च विकास हुआ है कालमाश्राश्माधीज ओन यी तो है populous measures कुछ h视 ना कि जुलाई की पिस्ट रहे हैं लोगतिश सरकार कां में विश्वास करती है कि समाजी क् randomized के पॉपुलर नर्जाय में विश्वास नहीं करती गरीबुं तक समाजी को पहुंचाती तो कितने सी रही है आप लोगे किस बज़र के साथिसे तो हमक्ति हम ब हम जहां को प contrary करnaıldı को तरशंग ने कितनों आ रहे हैं यही भारत है और भारत को उस प्रोटेंशल को परजाना मूदी जिने अच्छी विरस्था करो अच्छी सड़के बनाओ वहां भी हवाई एड़े बनाओ वहां इस्टेशन बनाओ देखिए नुक्चड़े आ रहे हैं आगे और पढ़े हैं दन रवी हैं रवी आप एक फिसकल डेफिसिट का मुझे टार्गेट बता रहेते हैं बताइए जरा 5.9 या 8 परसेंट ता इस बार देखे 24-25 के लिए 5.1 और 25-26 के लिए 4% का रखा हुआ है और मैं ऐसा कि इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखे जो सरकार ने नंबर दिये ऐसा नहीं कि इसलिए लेकिन मैं आप से एक चीज जानूगा 5.1 परसेंट तो आज के ग्लोबलाइजेशन में जो हालात है जो ग्लो का रियाक्शन में विदा पिंच ऑफ सौल लूगा क्योंकि वो उनको वो नहीं मिला जो अम्मीद कर रहे थे लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि सब बरबाद हो गया नहीं सर पीछे से आपने नहीं देखा ना दो दिनों से मार्केट में 8-10 प्रशत की तेजी डिफेंस सबसे पहले तो GDP ग्रोथ मैं आकाश जिंदर यहां कहता हूं और पूर आपको डेटा दूंगा सवा परसेंट इस वोट अनॉंस्मेंट की गई है उसकी वेड़े से बढ़ जाएगी सवा परसेंट आयमेफ ने प्रडिक्शन की है साड़े 6 परसेंट आने वाले दो साल की मै मैं आकाश जिंदर आपको कहता हूं 7.75 परसेंट जो है GDP ग्रोथ रहेगी आने वाले दो साल में यह मेरी एक्स्पेक्शन आपको पूछी और मैं आपको जवाब दूँगा उसमें उसके पीछे लॉजिक है जी एस्टी कलेक्शन दस हजार करोड प्रतिमाया इससे बढ़ने की समभावने लिए यह मेरा एक बड़ा बड़ा फैक्टर है जो मैं आपसे जानना चाहूंगा लेकिन अमरे और महमाने यापर सर मैं एक एक मिडल क्लास हूं मैं टैक्स देता हूं सरकार बहुत कुश है ड मिडल क्लास को डारेक्ट अगर आप देखें तो कुछ भी हाथ में आता नहीं दिखता तो इसलिए मैंने पहले भी कहा कि कुछ इस प्रकार की जोजना या प्लानिंग होनी चाहिए कि आप मालो बैंक में डिपॉसिट करा रहे हो तो डिपॉसिट के उपर भी आप टेक्स द लोगों की आमदनी जो रियल इंकम है यह एक बात है जिसे में अग्री करता हूं कि अगर जीडीपी बड़ा है आपकी एकॉनमी बेटर कर रहे है तो इससे आपको इंडिरेक्टली फाइदा तो हो रहा है